पानी पीने का पात्र मतलब बर्तन कैसा होना चाहिए, उसके बारे में शास्त्रों में है कि जल पात्रम तु ताम्रस्य तथोद्भावे मृदोहितम मतलब ताम्र का मतलब तांबे का जो पात्र होता है पानी का, वो अच्छा माना जाता है। लेकिन उसके अभाव में अगर तांबे का पात्र हमारे पास नहीं है तो फिर उससे अच्छा जो पात्र है वो मिट्टी का है। मतलब मिट्टी का घड़ा, उसमें पानी रखिए, उसकी शीतलता ही आपके शरीर के लिए अच्छी मानी जाएगी। उसी में रख के पानी पीना है, न कि फ्रिज का पानी पीना है, पहला। दूसरा, उस घड़े में आप थोड़ा सा खस खस मिल जाएगा आपको मार्केट में, खस को बांध के किसी धागे से अंदर डुबो के रख दीजिए। उस खस की जो शीतलता है और खुशबू उस पानी में आएगी, मिट्टी की सोंधी सोंधी खुशबू उस घड़े की मिट्टी की सोंधी खुशबू उस पानी में आएगी। फिर जब उस पानी को आप लेंगे तो वो शीतल भी रखेगा, उसकी खुशबू से मन शांत भी रहेगा और प्रसन्न भी रहेगा। तो इससे दो बातें निकली, या तो तांबे का या तो मिट्टी का। उसके बाद फिर अभी जो प्रचलन में है पानी प्लास्टिक के बोतल में, वो बड़ा खतरनाक है। उससे माइक्रो प्लास्टिक मतलब बीपीए, बिस्फेनॉल ए, बाकी चीज़ें जो हमारे पानी में घुलती हैं और वो कैंसर पैदा करती हैं, तो उससे अवॉइड करने के लिए मैं इस बातों को बता रहा हूँ कि आप जो है प्लास्टिक की बोतल हटाइए, तांबे की बोतल, कांच की बोतल भी यूज कर सकते हैं, स्टील की बोतल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक हटाइए और पानी जो घड़े में रख के पियेंगे घर में, फ्रिज रिप्लेस करिए पानी पीने के लिए, घड़े को रखिए।